हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuja and I welcome you all to love with astrology. दोस्तों, जब लोग प्यार में होते हैं तो वो किसी की नहीं सुनते, वो सिर्फ और सिर्फ अपने दिल की मानते हैं और उसी मनमानी का अंजाम होता है कई बार One night Stand, जो एक्चुअली किसी को भी गवारा नहीं होता, यहाँ तक कि कई बार आपको खुद को गवारा नहीं होता। आपको लगता है कि एक्चुअली ये कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, और आप उस गिल्ट में जीते रहते हैं। कई बार इसके कारण आप ब्लैकमेलिंग कंडीशंस में भी फंस जाते हैं और जब समय बीत जाता है ना, तब आप सोचते हैं कि ये क्या खुमार था, क्या ये मेरे किस्मत का लेखा था या सिर्फ ये सितारों का एक हेर फेर था। अब इन सवालों का जवाब देने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ हैं the famous love analyst and relationship expert, जो सही में आपको बता सकते हैं कि आखिर था क्या वो। तो चलिए बिना देर करे उनका स्वागत करते हैं। वेलकम आचार्य जी, आपका love with astrology में बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार, धन्यवाद आपका।
दोस्तों, अगर आपके मन में भी अपनी लव लाइफ को लेकर या अपने किसी भी ऐसे एक्ट को लेकर कोई गिल्ट है या ऐसी कोई चीज है जो आप आचार्य जी के साथ शेयर करना चाहते हैं, अपनी मन की फीलिंग्स उनके साथ शेयर करना चाहते हैं, बस फोन उठाएं, इन नंबर्स पे कॉल करें जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। Acharya ji, One night Stand actually है क्या? इज इट लव और लस्ट, या इसमें जो ग्रहों का कोई रोल है भी, या सिर्फ ये एक, एक आदत बन चुकी है?
अनुजा, मुझे लगता है कि इस बात पर चर्चा करना कि ये ये तो देखो सबको पता है कि ही मतलब हम किस संदर्भ में बात कर रहे हैं और इसका वास्तविक रूप क्या है, क्यों लोग करते हैं, क्या इसकी आवश्यकता है, ये सब लोगों को पता है। हम इन सब चीजों से कैसे बच सकते हैं, कैसे इसका निदान कर सकते हैं, jyotish हमेशा सकारात्मक पहलू देखती है। क्योंकि देखिए ये बहुत कंट्रोवर्शियल संदर्भ है। एक्चुअली सही में अगर देखा जाए तो इस पर कोई वार्ता नहीं करना चाहता। पहली बार किसी को मौका मिला है कि ऐसी अव्यवस्थाओं के प्रति भी जहां वार्तालाप होता है जो बहुत सारे घरों की प्रमुख मतलब समस्या है, लेकिन इस पर कोई बात नहीं करने वाला था। जिससे बात करने जाएं वो खुद भी अपनी अलग एक जिज्ञासा और एक अलग मंशा सामने रखता है आपके। तो परिस्थितियों बस जो भी चीजें होती हैं वो चाहे कोई भी कृत्य हो, कोई भी कार्य हो, कोई भी ऐसी ऐसा एक्ट हो जिसके प्रति हम सामान्यतः बात नहीं कर सकते, उसको jyotish नकारात्मक दृष्टि से देखती है और उसको उसके इलाज के लिए हम बात करते हैं। कैसे इन सब चीजों को ना होने दें। आपके साथ हुआ, आपके बच्चों के साथ ऐसा नहीं हो। क्यों? क्योंकि जो आप बो रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कल को आपको बच्चे काटेंगे।
अच्छा।
बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसे काम जिनसे हो गए हैं उनके घर, उनके आगे लड़कियां ही हैं, कल को उनके साथ ऐसा नहीं हो, या इसका कोई कुप्रभाव आपके खुद के जीवन पर नहीं पड़े, या उस चीज का आप कहीं गलत नाजायज फायदा आपका कोई नहीं उठाए। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिनसे हम बच सकते हैं, उसका सोल्यूशन कर सकते हैं, उसका समाधान कर सकते हैं। कितना भी मुश्किल सवाल क्यों ना हो, हम खोज के, ढूंढ के, रिसर्च करके ऐसी ऐसी सब्जेक्ट इसलिए जलाते हैं ताकि आपके अंदर की वो दबी हुई भावनाओं को या ऐसे कष्ट को जिसको आप अंदर अंदर रख करके दुखी हो रहे हैं, तकलीफ महसूस कर रहे हैं और किसी से बता नहीं सकते। हम आपको अवसर दे रहे हैं कि आप ऐसी चीजों को भी हमारे साथ शेयर करें और हम उसका समाधान बताएंगे।
आचार्य जी बिल्कुल हम यही चाहते हैं कि आप हमारे फंसे हुए कॉलर्स को जो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में किसी चीज को लेके फंसे हैं उनको भी बाहर निकालें, लेकिन उसके लिए बात करनी पड़ेगी।
जी। <clears throat> एकदम स्वागत है, एकदम स्वागत है। जी।
Hello, welcome to love with astrology.
Hello hello
आपका नाम?
मेरा नाम शबाना परवीन है हम पटना से बोल अभी तो हाल में पटना ससुराल में हम हैं।
शबाना जी कहाँ से बोल रहे हैं आप? जी बात करें आचार्य जी से।
मेरे घर भी
सबाना जी नमस्कार,
नमस्कार गुरु जी नमस्कार नमस्कार Guru ji I am so happy very happy और आपके दया से सब चीज़ ठीक है।
कैसे हैं आप? जी
हम्म, जी।
बताइए बेटा।
प्रॉब्लम प्रॉब्लम मेरा यही था कि मैं बहुत परेशान थी मतलब बहुत ज़्यादा परेशान थी लगता था कि मेरा शादी जैसे टूट जाएगा। लेकिन आपके दिया हुआ कवच पहनकर वो बहुत I am so happy और आज मेरे घर बस गया घर मिल गया अच्छा हो गया हर चीज़ हर चीज़ मतलब बेटर हुआ है।
वाओ,
और आगे भी बहुत बेटर ही होगा।
बहुत
Thank you आचार्य जी बहुत बहुत।
एकदम, ये आपका विश्वास और ये आपकी श्रद्धा ही है जो आपको इस बल को प्रदान कर रही है।
जी जी यस और आपकी भी मतलब मेहनत काम रंग लाई है बहुत अच्छा है ये।
बहुत बहुत धन्यवाद। आप इतनी बारीकी से मेहनत को देखते हैं इसलिए करने में अच्छा लगता है।
जी।
आप सबका धन्यवाद। और आपका वो जो आपकी तरफ से सद्भावना आती है ना, ये विश्व की सबसे बड़ी फीस है। इस फीस के लिए ही हम लोग और ज्यादा मेहनत करने के लिए उत्सुक होते हैं।
और और हमको तो पूरा यकीन ही नहीं था कि कुछ होगा लेकिन आपका दिया हुआ जो उपाय आपने बताया वो भी किया हमने और वो कवच भी पहना तो उससे काफ़ी बेनिफिट मिला।
बहुत बढ़िया।
बस आचार्य जी मेरा भाई परेशान वहाँ हो रहा है। <laughs> और मेरा ही भाई है मोहम्मद हसनैन उसको उसको भी थोड़ा सा गाइड कर लीजिए।
जी जी। एकदम एकदम हंड्रेड परसेंट गाइड करेंगे वो, हम हमारे साथ इनरोल हैं, हम उनसे जरूर बात करेंगे।
हाँ हाँ जी।
आप बिल्कुल निश्चिंत रहें और आप स्वस्थ रहें, आनंदित रहें।
ओ, जी।
सकारात्मक चिंतन आपके अंदर आ रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। ईश्वर आपको और बल प्रदान करे।
जी सक, सकारात्मक ऊर्जा के लिए और प्रा, प्रार्थना कर दीजिएगा मेरे लिए मानसिक सकारात्मक के लिए ऊर्जा की।
बिल्कुल बिल्कुल करेंगे, एकदम एकदम करेंगे।
एकदम thank you very much Guru thank
जी धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद कॉल करके अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। Thank you so much.
thank you so much thank.
तो दोस्तों देखा आपने किस तरह एक थैंक यू कॉल सबके मन में इतनी खुशी और चेहरे पे चमक ले आता है। तो अगर आप भी ऐसा ही थैंक यू कॉल करना चाहते हैं और अगर आप भी प्रेम कवच, सिद्ध प्रेम कवच को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो बस फोन उठाइए और इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं।
आचार्य जी I think सिद्ध प्रेम कवच ने तो बहुत लोगों को अट्रैक्ट कर दिया है और बहुत लोगों को खुशी पहुंचाई है।
जी। बहुत बहुत सारे लोगों को। पर अनुजा, एक बात देखिए, जब आप एक आ, अलग धर्म संप्रदाय के प्रति आप चाहते हैं, उसके लिए बड़ी बहुत बहुत हिम्मत चाहिए।
It's it's a commendable thing of course
मतलब आप आप वहाँ जाकर के उसे रिसीव करें, स्वीकार करें और उसके फल को महसूस कर सकें और उसके बाद सार्वजनिक रूप से आकर के सबके सामने उस बात को शेयर करें, साझा करें, ये बहुत बड़ी बात है।
correct
सच में साधुवाद और धन्यवाद के पात्र हैं आप।
बहुत बड़ी बात।
आपको जो दुख और जिस तकलीफ से आप बाहर आए हैं, परमात्मा और आपको बल प्रदान करे, लेकिन आपने सबके साथ शेयर किया, इसके लिए और डबल धन्यवाद आपका।
आचार्य जी, हम जैसा One Night Stand की बात कर रहे थे कि आजकल एक ट्रेंड बन गया है।
जी। जी।
It has become like really you know your fashion symbol और whatever you may call it as पर करेक्ट पर इस तरीके से अपने सच्चे प्यार को ढूंढना, क्या ये क्या ये सही है?
hmm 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 हाँ fashion symbol बिल्कुल, बहुत सारी मेट्रो सिटीज़ का ये।
क्या as an astrologer what do you feel about it
मुझे ऐसा लगता है अनुजा कि किसी भी चीज़ को खोजने के लिए जब आप कुछ तलाशते हैं, जब आप कुछ चाहते हैं, तो उसके लिए ये बिल्कुल आवश्यक नहीं कि आप भटकते घूमें। जो आपकी अपनी वस्तु है, इस बात का विश्वास रखिए कि वो आपको मिलेगा ही। किस्मत से ज़्यादा और समय से पहले किसी को कुछ नहीं मिलता।
पहले।
आप कितना भी प्रयास कर लें, कितनी भी अनर्गल प्रयास कर लें, प्रयास अगर सही दिशा में हो तो शायद सार्थक हो भी जाता है। अगर आप पानी के बहाव के विपरीत तैरना चाहते हैं तो कितने भी कुशल तैराक क्यों ना हो आप, आपका कुछ नहीं हो सकता। एक समय के बाद आप डूब जाएँगे। तो समय रहते डूबने से पहले दिशा और दशा दोनों बदलने की कोशिश करिए, ताकि आपको सही मार्ग मिल सके, सही गंतव्य मिल सके, आपका अपना टारगेट अचीव हो सके, आपका अपना जो जहाँ आप पहुँचना चाहते हैं वहाँ पहुँच सके।
बिल्कुल आचार्य जी, हम यही चाहते हैं कि आप हमारे व्यूअर्स को भी, हमारे कॉलर्स को भी एक ऐसी जगह पहुंचाएँ जहाँ वो एक्चुअली हमेशा एक्सपेक्ट करते थे और हमेशा डिजायर करते हैं कि हाँ मैं यहाँ जाना चाहता हूँ।
जी। जी। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत स्वागत है।
और इसी बात पे हम अगले कॉलर से बात करते हैं।
जी, स्वागत है।
हेलो,
जी नमस्कार मैम।
नमस्कार, welcome to love with astrology. आपका नाम?
मनोज गुप्ता मैं जम्मू से बोल रहा हूँ मैम।
हाँ जी मनोहर जी, बात करें आचार्य जी से।
आचार्य जी नमस्कार।
मनोज गुप्ता जी, बहुत बहुत धन्यवाद। कैसे हैं आप?
सर बड़ी देर से ट्राई कर रहा था नंबर अभी लगा सर आपका।
<laughs> साहब, निरंतरता एक बूंद पानी की पत्थर पर अपना निशान बना देती है। आपकी निरंतरता ही है कि आप बात कर पा रहे हैं।
जी। जी सर जी सर।
जी बताएँ।
सर मेरी डेट सोलह चार सिक्सटी सेवन है।
जी ठीक है, टाइम बता दीजिए।
सर संडे को रात के बारह बजे।
संडे रात बारह बजे। कहाँ जन्म हुआ?
जम्मू डिस्ट्रिक्ट तहसील आरएसपुरा।
किस संदर्भ में जानकारी चाहिए?
सर कोई समस्या है कोई देखिए जन्म कुंडली के कामकाज के बारे में।
हाँ साहब, आपने अपनी लाइफ में किया बहुत कुछ है, बहुत कुछ बनाया है, बहुत मदद किया है अपने आसपास के लोगों की, पर आज विषमता यह है कि आपके आसपास की सारी की सारी परिस्थितियाँ विलोम और विपरीत परिस्थिति में जा रही हैं।
सर जी।
जी सर।
आप बहुत मतलब तारीफ़ के काबिल हैं। जितने भी शब्द कहे जाएँ, जितना भी आपके बारे में कहा जाए वो कम होगा। बहुत बहुत लायक व्यक्ति हैं आप। आपने प्रत्येक रिश्ते को बखूबी निभाया है, बहुत जान डाली है, लेकिन कहीं ना कहीं शायद कर्मावली, कार्मिक अकाउंट पिछले जन्म का ऐसा है जिसकी वजह से आपको ऐसा भोग है कि वो कोई भी चीज़ें काम नहीं आ रही हैं। आज परिस्थितियाँ आपके पक्ष में नहीं दिखाई पड़ती।
जी सर। जी।
ऐसी विषम परिस्थितियों के लिए हमने बहुत शोध करने के बाद सिद्ध प्रेम कवच को का निर्माण किया है। सिद्ध प्रेम कवच भगवान कृष्ण और राधा की साक्षात प्रतिमूर्ति का स्वरूप है।
जी।
ऐसा मान लीजिए कि उनकी कृपा का अद्भुत प्रमाण है। उसे धारण करें, उसके साथ एक आकर्षक, आकर्षण यंत्र आता है, उसे भी अपने पास रखें और जब भी आपका सब ठीक होने लगे तो एक बार वृंदावन जाकर के दर्शन करके आए।
जी।
उनके दर्शन मात्र से सारी परिस्थितियाँ आपके पक्षधर होने लगेंगी।
वृंदावन ठीक है।
जब तक ये नहीं कर पाते तब तक नमक का पोछा लगाएँ। कुत्ते को कुछ मीठा बिस्किट भी दे सकते हैं, मीठे पुए दे सकते हैं। यदि संभव हो सके तो आसपास के किसी भी हनुमान मंदिर में पाँच मंगलवार बंधनवार चढ़ाएँ, यानी सिंदूर और चमेली का तेल मिला करके। किसी भी हनुमान मंदिर में ही एक झंडा चढ़ा दे, उनकी चरणों पादुकाएँ चढ़ाएँ, उनके वस्त्रादिक जो हनुमान जी को चढ़ाया जाता है, जैसे लंगोट इत्यादि, वो चढ़ाएँ, जनेऊ चढ़ाएँ।
ठीक।
ऐसा करने से आपकी विषमताएँ थोड़ी सामान्य होंगी और सही दिशा मिलेगी, क्योंकि 2018 तक अभी समय आपका ठीक नहीं चलता। इन उपायों के पश्चात कम से कम आपको दिशा, दशा, परिस्थिति और अनुकूलता जल्दी दिखाई पड़ने लगेगी।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद कॉल करने के लिए और आपके पेशेंस के लिए और निरंतर ट्राई करने के लिए कि आचार्य जी से बात हो जाए। Hats off to you thank you so much for calling
Thank okay ma'am welcome.
दोस्तों, अगर आप भी इस कोशिश में लगे हैं कि आपकी भी जल्द से जल्द आचार्य जी से बात हो जाए तो मैं यही कहूँगी कि ज़रूर होगी। अपनी उम्मीद मत छोड़िए और ट्राई करते रहिए, क्योंकि अगर भगवान ने चाहा कि आपको सही दिशा मिलनी है तो कोई रोक नहीं सकता उसे। बस फ़ोन उठाना है और इन्हीं नंबर्स पे कॉल करना है जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। तो आचार्य जी हमारे साथ एक कॉलर जुड़ गए हैं, आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है।
जी, बिल्कुल स्वागत है।
हेलो।
हाँ हेलो।
हाँ जी welcome to love with astrology आपका नाम?
हाँ मेरा नाम नेत्रा है।
नेत्रा जी कहाँ से बोल रही हैं आप?
मैं ग, ग, गोवा गोवा के पहले दो घंटा पहले गाँव में हूँ।
<laughs> अच्छा अच्छा बात करें आचार्य जी से।
हाँ हाँ।
नेत्रा जी बहुत स्वागत है आपका।
हाँ नमस्कार नमस्कार।
कैसी हैं आप?
मेरा दिल भर गया।
नमस्कार जी, कैसी हैं आप?
हाँ?
कैसी हैं आप?
हाँ ठीक ठीक ठीक। आपसे बात करके मेरे को इतनी मैं पावन हो गई ऐसा लगता है मेरे को।
बहुत बढ़िया। आप जैसे लोगों के लिए ही है ये शो।
<laughs> मैं आपका प्रोग्राम देखती है ना चैनल पर तो इसलिए फ़ोन किया था।
जी बताइए। जी बहुत धन्यवाद। बताइए साहब, क्या जानकारी चाहिए?
गुरु जी मेरी ना भांजी है अभी थर्टी एट मुझे अड़तीस साल की है शादी में जमती है।
हाँ हाँ।
और मेरे मेरी भी शादी नहीं मैं हम लोग अभी बुढ़े हो गए तीन बहनों की मेरी शादी नहीं हुई और ये भाई की लड़की वो एक ही लड़की है मगर उसका भी नहीं जमता है। तो मैं ऐसा दो साल से मैं आपका प्रोग्राम देखे हैं तो मेरे को इतना लगा कि मैं गुरु जी को कभी फ़ोन करूँ कभी फ़ोन करूँ ऐसा।
जी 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 जी।
इनका डेट ऑफ़ बर्थ बता दीजिए।
अभी अड़तीस साल हाँ सोलह चार ऐंशी।
हाँ हाँ। जन्म का समय?
पाँच बज के दस मिनट मुंबई। सुबह में सुबह में।
जी।
मराठी हो हम लोग।
हाँ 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 हाँ। नेत्रा जी, इसमें दो बातें आपको समझनी होंगी। आपके घर में
हाँ।
फोर फादर्स के टाइम पर कुछ मंगल से संबंधित चीज़ें खराब हुई, यानी कुछ ऐसी भूमि खरीदी गई, कोई ऐसी ज़मीन ली गई जिसके बाद से आपके घर में मंगल कार्य होने बंद हो गए। विवाह या तो लोगों का हुआ नहीं, जिनका हुआ उसका ठीक से चला नहीं, और जिसका चला उसके जीवन में और बहुत सारी आपदाएँ और विपदाएँ निरंतरता में बनी रही। इस लड़की की भी विवाह होने में बहुत समस्याएँ दिखती हैं और इनको कुछ उपाय, कुछ उपचार करने की अतिशीघ्र आवश्यकता है, क्योंकि यदि ये थर्टी नाइन क्रॉस करेंगे, अगर ये फोर्टी तक पहुँच जाते हैं तो उसके बाद इनके विवाह में बहुत मुश्किल हो जाएगी।
हाँ। हम लोग का भी गुरु जी ऐसा ही हुआ थी।
तो आप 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 कुछ उपाय नोट कर लीजिए। एक तो इनको बोलिए कि सोमवार का व्रत करना शुरू करें, सप्तधान्य भगवान शिव को चढ़ाएँ, बिलपत्र में राम लिख करके जितने ज़्यादा संख्या में हो सके भगवान शिव को निरंतर चढ़ाते रहे।
हाँ। हाँ।
राम लिखने की संख्या, राम लिखने का जो तरीका होगा, तीन बिलपत्री के पत्ते होते हैं, एक में रा, एक में आ और एक में माँ, इस तरह से लिखेंगे, अष्टगंध से लिखना है।
हाँ तीन बेलपत्र बेलपत्र ना?
ऐसा करने से इनके जीवन में जो विषमताएँ हैं वो समाप्त होंगी।
हाँ।
इसके साथ साथ एक शुद्ध प्रेम कवच ज़रूर धारण करें, क्योंकि ऐसी ही अव्यवस्थाओं को ठीक करने के लिए तो ये प्रयास है, ये शोध और ये रिसर्च का जो वास्तविक लाभ है वो ऐसे ही केसेस के लिए है।
कौन सा कवच गुरु जी
तो इस ये सारे के सारे उपाय करें।
कौन सा कवच बोला गुरु जी हाँ।
ऐसा करने से आपके, आपकी जो बच्ची है, जो भी भतीजी भांजी है, इसका जल्दी से विवाह होगा, अच्छा जीवन साथी मिलेगा और इसके बाद से रास्ते खुल जाएँगे और आगे पीढ़ियों के लिए।
हाँ हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद कॉल करने Okay thank you
हाँ हाँ। okay okay. Thank you हाँ।
आचार्य जी आप अपना समय देते हैं और लोगों में जो एनर्जी आ जाती है ना आपकी आवाज़ सुनकर अरे आचार्य जी आचार्य जी नमस्ते।
जी। जी।
वो आई थिंक एक एक शुरुआत होती है एक इंडिकेशन होता है कि now some positivity has entered your life और अभी आपको तकलीफों से थोड़ा दूर ही रहना अच्छा रहेगा आपके लिए।
जी। ये वर्षों का लोगों का अनुभव है। जब निरंतर आप बहुत लोगों को देखते हैं ना ठीक होते हुए, तो एक एक अंदर से होप जनरेट होती है, एक विश्वास का जन्म होता है।
जी बिल्कुल। And I think your voice has that you know magical power that magnetic power कि आपकी आवाज़ सुन के लोग एकदम आचार्य जी <laughs> खुश हो गए।
ji. हाँ हाँ, अभी अभी ठीक हो जाएगा सारा कुछ, अभी अभी बेहतर हो गया सब।
अभी ठीक हो जाएगा। तो आचार्य जी बस अब इसी बात पे हमें बता दीजिए हमारे व्यूअर्स को एक स्पेशल सी टिप दे दीजिए।
जी।
जिस टॉपिक की आज हम बात कर रहे हैं वो एक बहुत ही गंभीर समस्या हो चुकी है लोगों की ज़िंदगी में और उस गिल्ट से वो गुजरते हैं।
हम्म हाँ हाँ।
कई बार उनको you know बहुत रिपेंट करते हैं कि क्यों ऐसा हुआ।
हम्म
One night stand I am talking about तो हमारे व्यूअर्स को प्लीज़ एक स्पेशल टिप दे दीजिए।
हम्म एक चीज तो देखो बहुत बढ़िया है भाई, कुछ ऐसी आ, कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसा सब्जेक्ट है जिस पर हम वार्ता नहीं कर सकते। उसके लिए अगर विशुद्ध हिंदी की बात करें और इंग्लिश की बात करें, लोग शर्माते कम है थोड़ा बोलने और बताने में। ये बड़ा अच्छा है वैसे। आ, भारतीय परंपराओं के आधार पर जो जो चीजें होती रही हैं वो इन सब चीजों का एक बहुत बढ़िया बेजोड़ बेजोड़ इलाज और शायद समाधान रहा है हमेशा, जिनको लोग छोड़ रहे हैं। जैसे पैरों में बिछवे पहनने, बिछुआ समझते हैं अलग अलग भाषाओं के आधार पर। पैरों की उंगलियों में छल्ला पहनते हैं ना चांदी का, जिससे प्रेशर पड़ता है, जिससे आपकी अमानवीय प्रवृत्तियों पर कंट्रोल लगता है। तो जिन स्त्रियों का विवाह हो चुका है वो पहने, जिनका नहीं भी हुआ है अगर वो भी अपने अंगूठे में या अंगूठे के बगल वाली उंगली में किसी भी प्रकार से चांदी के धातु से प्रेशर देते हैं, यानी वहां कोई छल्ला लगाते हैं, मैं पैर की बात कर रहा हूं, तो ऐसी मानसिकता से, ऐसी प्रवृत्ति से, ऐसी अव्यवस्था से आप बच जाते हैं, क्योंकि चंद्रमा और शुक्र एक साथ ठीक होता है ऐसा करने से। पैरों में तोड़ियां पहनते हैं, कुछ लोग पायल बोलते हैं, कुछ नूपुर बोलते हैं, कुछ अलग अलग भाषाएं हैं, बहुत सारी मुझे नहीं आती इस बात संदर्भ में। जो आपके पैर की, जो जहां से पैर स्टार्ट होता है नीचे का पंजा, वहां पर एक अलग प्रेशर जनरेट करते हैं। इससे भी ऐसी मानसिकता से बचते हैं आप। पर वो पायल का वजन एक निश्चित अनुमान में होना ही चाहिए। वो जंजीर वाला नहीं, वो बहुत पतला सा नहीं, वो वो फैशन वाला नहीं, वो जो जो पारंपरिक तौर पर पायल बनती थी उस तरह का अगर लड़कियां, और हमारे तो लड़कियां भी पहनती हैं, अविवाहित बच्चे भी पहनते हैं, वो अगर धारण करते हैं तो ऐसी अव्यवस्थाओं से बच सकते हैं। पुरुषों में अगर आपका कर्ण छेदन हुआ हो, कर्ण छेदन करने के बाद ऐसी अव्यवस्थाएं बहुत कम तौर पर देखी गई हैं, नहीं होंगी ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन संभावनाएं बहुत हद तक बच जाती हैं। और एक सबसे महत्वपूर्ण और वास्तविक तरीका, जो भी व्यक्ति अपनी लाइफ में कभी भी रुद्राभिषेक करता है या भगवान शिव के ऊपर अभिषेक करता है, क्योंकि भगवान शिव की जो लिंग है वो ऐसी सारी की सारी अव्यवस्थाओं को से मुक्त करता है। अभिषेक करें या अभिषेक करवाएं, भगवान शिव के ऊपर भांग और धतूरा चढ़ाने से भी ऐसी अव्यवस्थाएं समाप्त होती हैं। ऐसा कुछ हो जाने के बाद की आई हुई अव्यवस्थाओं को भी समाप्त किया जा सकता है। भगवान शिव के ऊपर धतूरा, भांग, शमी पत्र चढ़ाने से, समी समयते पापम समी लोहे गंडकीम धावन अर्जुन वाराणाम समी लोह गंडकीम, यानी समी चढ़ा देने मात्र से आपके सात जन्मों के इस प्रकार के पाप समाप्त होते हैं। शमी पत्र बहुत आराम से मिलता है, ऐसा करें आपको त्वरित लाभ होगा।
क्या बात है आचार्य जी, आपने जो इतनी सारी बातें हमें बताई हैं, ये कहीं ना कहीं लोग अपनी जिंदगी में लागू करें, इसका पालन करें, तो I am sure वो इन सब अव्यवस्थाओं से बच पाएंगे।
जी
Thank you so much, thank you so much for such valuable tips and your valuable time.
जी, धन्यवाद आपका।
Thank you. दोस्तों, मिसअंडरस्टैंडिंग्स किसी भी रिलेशन को तबाह कर देती हैं, इसलिए ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग से दूर रहिए और जुड़े रहिए love with astrology से। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए and always always just love your life.